आज हम उन वैक्तियों की बात करते हैं जिनका जन में किसी भी मैने की तीन तारीक, 12 तारीक, 21 तारीक या 30 तारीक को हुआ है इनका मुलांक बनता है तीन, इनके लॉड होते हैं रस्पती, जूपीटर जो इनके लाइफ में एक मार्क दर्शन का काम करते हैं तीन नमबर वालों का व्यक्तित्व एक दूर द्रशनिता, एक मेडियेटर और एक एडवाइजर के रूप में देखा गया है इनके लाइफ में कभी भी प्रॉब्लम तब सुरू होती हैं जब ये अपनी देने की भावना से हट जाते हैं अगर ये अपने लाइफ में कुछ प्रॉब्लमों को फेस कर रहे हैं तो इनको कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखना चाहिए इनको देखना चाहिए कि घर में कभी भी टूटा हुआ काच ना हो, अगर टूटा हुआ काच इनके घर में रहता है तो और नमबरों के मुकाबले तिन नमबर वाले व्यक्तिक को negative impact जादा पड़ेगा, इनको कभी भी अपने घर में सिर्फ सर वाला statue नहीं लगाना है, इनको अगर रिस्तों में देखते हैं तो इनके बड़े भाई और गुरू होते हैं, इनको उनका मान समान करना चाहिए, उनकी बातों को सुनना चाहिए, उनके दिये हुए एडवाइस को अपने लाइफ में एपलाई करना चाहिए, इनको अपने अर्निंग में से कुछ शेयर मंदि में जरूर दान देना चाहिए, इनको कभी भी अपने देने की भावना को खत्म नहीं करना चाहिए, हैल्प हमेशा करते रहना चाहिए, तो यह आपके लिए बहुत बेनिफीशन रहेगा, आप देखेंगे कि आपका जो काम करने में जितनी ज़्यादा परिक्षाएं देनी पड़ती थी, वो धीवे धीवे कम होने लगेंगे, जय गुरूर।